तो आज मैं एक बहुत ही ट्रेंडिंग लुक करने वाली हूँ जो के है जरी की लुक इन रख से बिस्मिल में जो जोहरा के करेक्टर में सारा कान ने अपनी लुक क्रेट की विए विद कोहल आइज और थोड़े से वेवी बाल सो वो बगए टाइम जाया किये वे लिक सार्ट तो विडियो सबसे बहले आइंग तो यूज लॉर्यल का प्राइमर ब्लॉर्ड प्राइमर है यह आपके पोर्स को बिलकुल एकदम ब्लॉर्ड कर देता है और आपकी फांडेशन अराम से सेट हो जाती है आफ्टर दैट किफ इसको कंसील करूंगी और हाइलाइटड एडियास को हाइलाइट करूंगी ब्यूटी प्लेंडर की हल्ड से इसको ब्लेंड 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 Trading करेंगे और फिर गौौष की पैलोट में से ब्रांड चेट से मैं कट प्रश ने अंगल प्रश की है लप्से अपने आइ यूज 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 नहीं कर रही और मैं अपनी आई लैशिस को अच्छे से उपर की तरफ विंग करके और उसके पर मसकारे अपलाए करूंगी पर मसकारे से पहले हम क्या अपलाए करेंगे ब्लैक काजल पैंसिल वाटर लाइन पे अच्छे से अपलाए कर लेंगे बोथ आ इन शेड से मैं अपनी फुल आई लिड को कवर कर लूँगी और उसके बाद ये काजल पैंसिल से मैं आई लाइनर की तरह काजल एपलाए करूँगी आई लिड के ऊपर और नीचे आपने बहुत जादा ना मोटा लगाना है और ना ही पतला लगाना है बस एक मीडियम सी लाइन लगाना है क्योंकि अभी हम इसको ब्लेंड आउट भी करेंगे स्मोक आउट करेंगे थोड़ा सा बिलकुल ब्लेंड भी नहीं करेंगे बट आउटर एरिया से इसको हम ब्लेंड करेंगे तो गिव आग कोहल स्नूकी आईज अब इस ब्रश की हैंग से हम अपने आई काजल को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे थोड़ा सा स्मोक आउट कर लेंगे कि एक बिल्कुल ना नजर आए और जैसे जोहरा की लुक है इन रक्से बिसमिल बिल्कुल वैसी ये लुक बनेगी अब हम ये यूज करें हैं आई लाइनर और उससे जस्ट हम एक पतला सा लाइन करेंगे अपनी लैश लाइन को तो प्रॉमिनेंट लैश लाइन और वाटर लाइन पे अगर आपको जरूरत है तो आप जेल लाइनर भी यूज कर सकते हैं और जेल लाइनर से भी कर सकते हैं बट इट गिफ्स वेरी डिमेटिक लुक तो आइम गोईंग विद एक्वा लाइनर बाए क्रायो लैन सुपर फैम मस्कारा है स्मैश बॉक्स का ये यूज करेंगे फॉर आई लैश इस डोंट फर्गे की टीवी पेंट स्टिक में यूज करूंगी आज फिर से और अच्छे से आपने बहुत ज्यादा क्वेंटिटी नहीं लगानी बट ये कि आपकी कवरेज अच्छी हो जाए क्योंकि ये थोड़ी ब्रॉंज में लुक है ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अगेन हम इसको अ कॉंटूर कर लूँगी लाइक डाइट के जैसे सारा खान का नोज और बहुत अच्छी कॉंटूरिंग हुई है बिल्कुल वैसे ही अपने फेस को मैं भी कॉंटूर करने की पूरी कोशिश कर रही हूं और अगेन क्यूंकि ये क्रीम कॉंटूर है तो इसको हम ब्यूटी ब्लेंडर की ही हेल्प से कॉंटूर करेंगे और ब्लेंड करेंगे ताकि ये बिल्कुल आपके सकिन के साथ ब्लेंडिन हो जाए उसके अंदर कैमफलाज हो जाए आफटर कॉंटूरिंग मैं ब्रॉंजर यूज़ करूंगी आज एल्फ का और उससे जिदर जिदर हमने कॉंटूर की है उसको हम वहीं पे सेट कर देंगे और पीच कलर का हम आज ब्लश यूज़ करेंगे जो के है लॉर्यल का आफटर यूज़ यूज़ मुआ का हाइलाइटर यह गोल्डश गोल्डन स्किनिश शेड में इसको हम एपलाए करेंगे अपने हाई पॉइंट्स पे और अगें आज मैं यूज़ करने वाली हूं स्वीट तच की कैपचिनो उससे मैं अपनी लिप्स को थोड़ा सा मूता क कर दूब और उसके बाद उसको फिल कर दूँगी पीच शेड से पीच गलर की लिपस्ति अगर आपके पास कोई लिक्विड लिपस्तिक आप उससे कर दें बट मेक शूर के वह मैट फिनिश हो शाईनी नहीं हो बिल्यप्र भी ग्लॉसी नहीं हो थोड़े से मैंने अपने लिप्स को मोता किया है अब आइम यूजिंग इस पीच शेड फॉर फिलिंग माइ लिप्स तो ये है जी लुक और अब मैं बॉंबे हैर का यूज करी हूँ हैर करलर और उससे मैं अपने बालों को करूंगी कर इसका हीटिंग टेम्टरेचर काफी जाता है टू फॉर्टी तक जाता है तो मेक शूर कि आप बलफ्स यूज करें ये मैंने थिन वाला लिया है करलर और इससे मैं थोड़े से थिक स्ट्रेंड अपने बालों के ले रही हूँ ताकि मेरा टाइम जादा कंजियम ना हो आप इसको करते जाएं और ये मेरी सारा कान इंस्पाइड लुक जो के रक्स है बिस्मल की मैंने रेक्रेट की आप लोगो को ये लुक पसंद आई होगी मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताईएगा सब्सक्राइब तो माई चैनल, लाइक वीडियो और शेयर विद यू फ्रेंड फैंवल तिल देन टेक केर, अलाफेज